बात करने वाला हूँ तुम कैसे बिजनेस का किसी किसी का पास से आईडी लिया व किसी किसी से आईडी लेके बा ऑनलाइन अप्लाई किया और तुम कैसे बिजनेस का आईडी एक्टिव करोगे बा कैसे Kyc कंप्लीट करोगे। तुम्हारा पहले से retail आईडी लेके तुम्हारा पास है, वो एक्टिव नहीं कर पा रहे हो, वो कैसे एक्टिव करोगे उस इस वीडियो में दिखाऊंगा। और जो बंदा डिस्ट्रीब्यूटर व retail आईडी लेके Kyc कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो उसको बोलूँगा कैसे Kyc कंप्लीट करोगे। वीडियो लास्ट तक बढ़े रहे, स्टेप बाय स्टेप बोलूँगा और लास्ट में तुम वीडियो कैसे Kyc कंप्लीट होगा वो भी बोल दूँगा, ठीक है। तुम जब किसी को बा कि कोई बंदा को, मान लो डिस्ट्रीब्यूटर को, तुम कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर व कंपनी वर्कर को तुमसे क्या देना होगा, पहले तुम्हारा ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और एड्रेस वो देना होगा। एड्रेस में आधार कार्ड नंबर व पैन कार्ड नंबर को, कोई भी आईडी प्रूफ देना होगा। देने के बाद तुम्हारा पास एक मेल आएगा कंपनी का तरफ से भी, बिजनेस कंपनी का तरफ से एक मेल आएगा। कैसे मेल होगा, तरह का एक मेल आएगा, ठीक है। यहाँ पर कंपनी का मेल आईडी रहेगा और वहाँ पर कंपनी का नाम रहेगा, यहाँ पर देख रहे हो, और यहाँ पर लिंक शो होगा, ठीक है। यहाँ पर लिंक शो होगा, इस वाला लिंक में तुम तुमसे क्लिक करना होगा। और तुम किसी को डिस्ट्रीब्यूटर, तुम डिस्ट्रीब्यूटर हो, तुम्हारा जब साइन अप करोगे उस टाइम वहाँ पर रेफर लिंक रहेगा, वो रेफर लिंक से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद इस वाला लिंक में जब क्लिक करोगे उसके बाद क्या शो होगा वो बोलता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख रहे हो तुम्हारा मोबाइल नंबर यहाँ पर ऑटोमेटिक शो हो जाएगा, तो ठीक है। और नहीं तो तुम रेफर लिंक में करोगे तो यहाँ पर शो नहीं होगा। और तुम ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हो उसके लिए भी यहाँ पर मोबाइल नंबर शो नहीं करेगा। और तुम किसी का पास से डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेके किसी को डिस्ट्रीब्यूटर को तुम डॉक्यूमेंट्स भेजा या कंपनी वर्कर को डॉक्यूमेंट्स भेजा, यहाँ पर तुमसे डिस्ट्रीब्यूटर हो या रिटेलर हो, यहाँ पर मोबाइल नंबर शो होगा। उसके बाद यहाँ पर कोई भी पासवर्ड देना होगा, बड़ा वाला छोटा वाला। उसके बाद एट द रेट व हैशटैग लगाना होगा। उसके बाद कोई भी डिजिट संख्या देना होगा। उसके बाद पिन कोड, और तुम रेफर लिंक में करोगे तो यहाँ पर कोई भी इनवाइट कोड देना होगा, ठीक है। इनवाइट कोड नहीं दोगे तो कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद I agree में क्लिक करना, उसके बाद सेंड ओटीपी, जिसके बाद इनवाइट कोड नहीं दिया उसका आईडी कैसे एक्टिव होगा इस वीडियो में लास्ट में बोलूँगा, ठीक है। ये सब कुछ फिलअप करने के बाद किस तरह ऑप्शन शो होगा वो बोलता हूँ। यहाँ पर सेंड ओटीपी में क्लिक करना होगा। सेंड ओटीपी में जब क्लिक करोगे तुम्हारा मोबाइल पे एक चार डिजिट का मोबाइल ओटीपी आएगा, वो ओटीपी देना होगा।
उसके बाद तुम्हारा तुम तुम आईडी कैसे होगा, तुम्हारा आईडी मोबाइल नंबर होगा, जो पासवर्ड तुम दिया वो पासवर्ड तुम्हारा पासवर्ड होगा। उसके बाद तो ये मोबाइल नंबर तुम्हारा आईडी होगा, पासवर्ड तुम जो दिया था, लॉगिन पिन जो दिया था, ये दे, देने के बाद यहाँ पर थोड़ा डाउन में जाओगे, कंप्लीट KYC, नहीं तो तुम बिजनेस का एप्लीकेशन में जाके तुम इसका KYC भी कंप्लीट कर सकते हो। अब ऐप्स तुम जब कंप्लीट KYC में क्लिक करोगे, यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन शो होगा, आधार नंबर पूछा जाएगा और सेंड ओटीपी यहाँ पर टिक मार्क देना होगा। तुम्हारा आधार में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसमें एक ओटीपी जाएगा, नहीं तो तुम मोबाइल ऐप्स में करोगे तो बिजनेस ऐप्स एप्लीकेशन इंस्टॉल करके यहाँ पर देख पा रहे हो मोबाइल नंबर पासवर्ड, ठीक है। तो मैं मोबाइल नंबर पासवर्ड देके लॉगिन लॉगिन कर लिया। उसके बाद यहाँ पर पिन मांग रहा है, पिन दे देता हूँ, ठीक है। पिन देने के बाद यहाँ पर तुम तुमसे क्या करना होगा, यहाँ पर मेनू में मेनू में जाना होगा, मेनू में क्लिक करना होगा। मेनू में क्लिक करने के बाद मेनू में क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल का थोड़ा नीचे यहाँ पर कंप्लीट KYC शो होगा। यहाँ पर मैंने कंप्लीट KYC कर लिया, इसलिए यहाँ पर शो नहीं कर रहा है, ठीक है। जब आधार के O T P O T P आएगा, वो ओ टी पी दे दे दोगे। उसके बाद का ऑप्शन शो होगा, पैन कार्ड का front side, Aadhaar card, PAN card का फोटो, आधार कार्ड का फ्रंट साइज और आधार कार्ड का बैक साइड, वो 200 के बी से लो लो होना चाहिए, उसके बाद ही अपलोड होगा। देने के बाद तुमसे प्रोफाइल प्रोफाइल में तुम्हारा आधार कार्ड में जो एड्रेस है वो देना, उसके बाद सेम कर देना। अकाउंट नंबर पूछा जाएगा, तुम्हारा जो बैंक में अकाउंट है उस अकाउंट यहाँ पर पेटीएम, एयरटेल बैंक, कोई भी डिजिटल बैंक नहीं एक्सेप्ट नहीं करेगा। नेशनल बैंक, प्राइवेट व गवर्नमेंट बैंक जो होगा वो चलेगा, ठीक है। उसके बाद क्या देना होगा, उसके बाद वीडियो वेरिफिकेशन होगा। वीडियो में तुमसे 10 सेकंड का वीडियो होगा, वहाँ पर एक आधार कार्ड एक बार दिखाना होगा, उसके बाद आधार कार्ड का बोथ साइड, उसके बाद पैन कार्ड दोनों शो करना होगा। उसके बाद वीडियो वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद तुम होम में आओगे, यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट सभी शो होगा। यहाँ पर जब मिनी स्टेटमेंट में क्लिक करोगे वहाँ पर शो होगा एड सर्विस। कुछ टाइम बाद तुमसे KYC ऑप्शन पूछा जाएगा। कुछ टाइम बाद चैनल वन, चैनल टू, वहाँ पर आधार नंबर, उसके बाद यहाँ पर टिक मार्क देना होगा। उसके बाद नेक्स्ट में क्लिक करने के बाद तुम्हारा फिंगर में जो फिंगर कनेक्ट है उसमें आलो आए, उसमें लाइट आएगा, लाइट में फिंगर देना होगा, ठीक है। उसके बाद चैनल वन, चैनल टू में KYC कंप्लीट करना होगा। कंप्लीट करने के बाद इस तरह का ऑप्शन, इस तरह का ऑप्शन शो होगा, सक्सेसफुल कंप्लीट KYC।
उसके बाद और एक शो होगा ID pending two one to two working day के अंदर तुम्हारा आईडी एक्टिव हो जाएगा। बिजनेस का कोई भी जानकारी हो तो तुम मेरे से कांटेक्ट करो। तुम पहले बिजनेस का आईडी, रिटेलर आईडी किसी का पास से लिया व ऑनलाइन अप्लाई किया, तुम्हारा AePS एक्टिव नहीं हो रहा है, वो भी मेरे से कांटेक्ट करो। कैसे तुम तुम्हारा ये आईडी एक्टिव होगा, तुम्हारा साथ कैसे फ़ोटो लेगा कंपनी आदमी, वो भी बोल दूंगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मिलूंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट कर देना। और तुम्हारा कोई भी फ्रेंड बिजनेस का AePS आईडी ले एक्टिव नहीं कर पा रहे हो, उसको ये मेरा छोटा सा वीडियो फॉरवर्ड कर देना। Thanks for watching.